नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Green Garden का मिक्स Rose fertilizer आप कैसे तैयार करेंगे, यानी कि बहुत ही आसानी से आप घर पर कैसे तैयार कर सकते हैं, इसलिए इस वीडियो को लेकर आए हैं। और Mix fertilizer जो है Green Garden का Mix fertilizer से जो रिजल्ट है, ये रिजल्ट देखिए, ये देखिए जो रिजल्ट है। और आप सभी को पता है, बहुत दोस्तों ने परचेज़ भी किए हैं और घर पर तैयार भी किए हैं, सभी को रिजल्ट मिला है। सब व्यूअर्स या सब्सक्राइबर जिन लोगों ने परचेज़ किए हैं हमको फीडबैक दिए हैं, जिन लोगों ने तैयार किया है उनने भी फीडबैक दिए हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। आप सिंडर प्लांट, सिंडर मीडिया में भी प्लांट ग्रो करेंगे तब भी सेम रिजल्ट है और सॉइल मीडिया में भी सेम रिजल्ट है। ये देखिए एक मिनिएचर बटन रोज है। ये मिनिएचर बटन रोज को मैंने नवंबर मंथ में पंद्रह तारीख को ग्रो किए थे। ये देखिए, और उसका जो रिजल्ट है बहुत ही शानदार रिजल्ट है, बिल्कुल बूशी प्लांट हो गया। और ये देखिए एक bare rooted rose flower plant है, इसमें बहुत ही खूब सुंदर रोज़ फ्लावर खिला हुआ है। पुष्पांजलि प्रणवीर से ख़रीदा हुआ था। और ये फ्लावर प्लांट का जो आईडी है डीप पर्पल, डीप पर्पल बहुत ही खूबसूरत रोज़ है। और देखिए बहुत सारे फ्लावर खिला हुआ है और बर्ड्स भी है। और साथ में ये जो एक रोज़ फ्लावर प्लांट देख रहा है सॉइल मीडिया में, ये सॉइल मीडिया की प्लांट भी बिल्कुल नवंबर की फर्स्ट वीक में मैंने ग्रो किया था और इसमें बहुत सारे फ्लावर तो खिल चुके हैं, बर्ड्स भी हैं। और जो ग्रोथ है साथ में नीचे से जो बेसल शूट्स आ रहा है, ये देखिए बहुत ही शानदार बेसल शूट्स आ रहा है। और ये तो सिक्स इंच की पॉट में लगा हुआ है, डीप पर्पल सॉइल मीडिया में है। चलिए देर ना करते हुए ये जो फर्टिलाइज़र है, ये फर्टिलाइज़र आज मैं तैयार करूंगा और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कैसे आप तैयार कर सकते हैं। ये देखिए आप इसको तैयार कर लीजिए, इनकेस अगर तैयार नहीं कर सकते तो हमसे आप परचेज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ रहेगा, वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कांटेक्ट करेंगे तो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। चलिए क्या-क्या लेना है देखते हैं। सबसे पहले तो आपके पास वजन नापने के लिए कुछ होना चाहिए, वेट नापने के लिए कुछ होना चाहिए। इसको ऑन कर लेते हैं। ये देखिए ऑन हो गया और जीरो पे आ गया। और इसके ऊपर हमको रखना है एक प्लेट।
ये देखिए एक प्लेट रख दिए, इसका वेट हो गया 45 ग्राम। इसको ट्रेस कर देंगे तो जीरो पे आ जाएगा। आप इसमें कुछ भी डालेंगे तो उसका जो सटीक वेट है वो वेट आ जाएगा। तो हमको सबसे पहले जो चीज़ लेना है वो है एप्सम सॉल्ट, यानी कि मैग्नीशियम सल्फेट। ये देखिए मेरे पास एप्सम सॉल्ट है। तो एप्सम सॉल्ट जो लेना है हमको 400 ग्राम लेना है। चलिए इसमें धीरे धीरे करके एप्सम सॉल्ट डाल लेते हैं। 400 ग्राम लेंगे एप्सम सॉल्ट। ये देखिए मैंने 400 ग्राम एप्सम सॉल्ट ले लिए हैं और एप्सम सॉल्ट लेके एक कंटेनर में हम डाल देंगे। ये देखिए खाली कंटेनर है, इसमें हमको डाल देना है। ये 400 ग्राम एप्सम सॉल्ट हो गया। आप चाहे तो कम मात्रा में भी बना सकते हैं, लेकिन कम मात्रा में बनाने के लिए उसका क्वांटिटी उस हिसाब से आपको लेना है। अभी इसमें हमको डालना है एस एस पी, यानी कि single super phosphate. Single super phosphate भी हमको डालना है 400 ग्राम। ये देखिए सिंगल सुपर फॉस्फेट है 400 ग्राम, ये 400 ग्राम ले लिए हैं। इनकेस आपके पास अगर ग्रैनुल्स फॉर्म में है तो आपको उसको क्रश कर लेना है, पाउडर फॉर्म बना लेना है। और 400 ग्राम हमने लिए है सिंगल सुपर फॉस्फेट यानी कि एसएसपी, मेरे पास पाउडर फॉर्म में है। और एक कंटेनर में फिर से मैंने डाल दिए। देखिए इसके बाद हमको जो लेना है वो है एमोनियम सल्फेट। एमोनियम सल्फेट हमको लेना है 80 ग्राम, यानी कि 80 ग्राम लेना है एमोनियम सल्फेट। ये मेरे पास एमोनियम सल्फेट है, ये देखिए मैंने डाल दिए। और ये देखिए मैंने डाला है, ये 79, ये देखिए 80 ग्राम एमोनियम सल्फेट है। ये देखिए 80 ग्राम है, 80 ग्राम एमोनियम सल्फेट हमने मिला लिए और इसको इसमें डाल देंगे। ये डाल दिए कंटेनर में। इसके बाद जो लेना है हमको एनपीके तेरह जीरो पैंतालीस, एनपीके तेरह जीरो पैंतालीस। ये देखिए मेरे पास एनपीके तेरह जीरो पैंतालीस, इसका हमको लेना है 60 ग्राम। ये हम डाल देते हैं आराम से।
एक चम्मच से निकाल लेते हैं थोड़ा सा और। 60 ग्राम हो गया तेरह जीरो पैंतालीस, यानी कि N P K N P K thirteen zero forty five, ये हो गया 60 ग्राम। ये देखिए इसमें डाल देते हैं, मिला दिए हैं। इसके बाद जो लेना है अपने को एन पी के बारह इकसठ, एन पी के बारह इकसठ जीरो, ये देखिए M A P mono ammonium phosphate, इसको भी लेना है अपने को 60 ग्राम। ये देखिए इसमें डाल देते हैं 60 ग्राम। ये 63 ग्राम हुआ है, थोड़ा सा कम करना है अपने को। ये हो गया 60 ग्राम। देखिए एन पी के बारह इकसठ जीरो, आप इसको भी मिला लेंगे, इसके अंदर डाल देते हैं, बाद में एक साथ मिक्स करेंगे। तो हमारा कंटेंट्स इसमें क्या-क्या हुआ है थोड़ा सा आप याद कीजिए। सबसे पहले एप्सम साल्ट, उसके बाद हमने डाला है सिंगल सुपर फॉस्फेट, उसके बाद एमोनियम सल्फेट तेरह जीरो पैंतालीस और बारह इकसठ जीरो। इसके बाद एक चीज़ और हमको लेना है, वो लेना है multiple micro nutrient. Multiple micro nutrient हमको लेना है 40 ग्राम। ये देखिए मेरे पास मल्टीपल माइक्रो न्यूट्रिएंट यानी कि एम्पोक्सिलिन कॉम्बी 2 है, मैं इसमें से लेंगे 40 ग्राम। ये 10 ग्राम हो गया। ये देखिए मल्टीपल माइक्रो न्यूट्रिएंट यानी कि एम्पॉक्सिलिन कॉम्बी 2, ये हमने ले लिए हैं 40 ग्राम और ये 40 ग्राम इसके अंदर ऐड कर देंगे।
ये देखिए, पूरे चीज़ हमने ऐड कर दिए हैं। ऐड करने के बाद इसको बहुत ही अच्छा से आपको मिक्स कर लेना है। अभी इसका ढक्कन बंद करेंगे। ढक्कन बंद करने के बाद इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। कंटेनर का ढक्कन बंद कर दिए। ढक्कन बंद करने के बाद आपको बहुत ही अच्छा से मिक्स कर लेना है। ऐसे ऐसे करके हाथ से बहुत अच्छा से मिक्स करेंगे तो आपका जो फर्टिलाइज़र बहुत ही अच्छा से मिक्स हो जाएगा। इसको बहुत ही अच्छा से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके। चलिए मैं मिक्स कर लेता हूँ। आप देखिए मेरा जो Mix fertilizer है ये बिल्कुल रेडी है और ये जो बना हुआ है Mix fertilizer इस इसमें कुछ और ले लेंगे। ये देखिए, क्योंकि ये जो छोटे से डिब्बे हैं इसमें से मैं यूज़ करते रहता हूँ गार्डन के लिए। ये कम हो गया तो थोड़ा सा और ले लिया मैंने। हमारा Mix fertilizer बिल्कुल रेडी हो गया, रेडी टू यूज हो गया। अभी इसको यूज करने के लिए आपको सॉइल मीडिया के लिए दो ग्राम पर लीटर वाटर डिज़ोल्व करें और आधा लीटर करके एक एक पॉट में आप हफ्ते में दो बार अप्लाई कर सकते हैं। सिंडर मीडिया में के सिंडर मीडिया के लिए आपको हफ्ते में चार बार यूज करना है। दो ग्राम पर लीटर वाटर एंड अप्लाई आधा लीटर एक पॉट को और हफ्ते में चार बार यूज करेंगे। सॉइल मीडिया के लिए हफ्ते में दो बार यूज करेंगे। चलिए दोस्तों, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स होने वाला है। इस फर्टिलाइज़र आप बना लीजिए और नहीं तो परचेज़ कीजिए। आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है। Thanks for watching.